हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका लीगल बाबा। मैं जानता हूं कि बहुत समय से मैं वीडियोस नहीं ला पा रहा था आपके लिए, यूट्यूब पर डाल नहीं पा रहा था, क्योंकि हमारे ऑलरेडी कुछ बैचेस चल रहे थे MPADPO के, जो कि अभी कुछ समय पहले कंप्लीट हुए हैं। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि डेट जो है MPADPO की एक्सटेंड हो गई है, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए कुछ एक्ट्स, कुछ वीडियोज़ वगैरह डाले जाएँ जिससे आपको बेहतर नॉलेज हो उन एक्ट्स की। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो DOWRY PROHIBITION ACT 1961 पढ़ने वाले हैं। तो कुछ I guess 3 से 4 वीडियोस में ये पूरा एक्ट कवर होगा। और मैं आपको बता दूं जो मेन इंपॉर्टेंट बात है कि एडीपीओ में जो क्वेश्चंस आते हैं वो सेक्शन बेस्ड भी क्वेश्चन रहते हैं, कहीं से भी कुछ भी उठा के पूछ लेते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट पावर कहाँ पर दी गई है इस सेक्शन में, या फिर स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर इस सेक्शन में कहाँ पर दी गई है। तो क्या होता है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि इतने सारे सेक्शंस हैं, इतने सारे एक्ट्स आप लोग पढ़ोगे तो काफ़ी कंफ्यूजन हो जाएगा। तो मैं आपके लिए क्या कर लेके आया हूँ कि मैंने कुछ ट्रिक्स बनाई हैं, या ट्रिक्स कह लें या उन्हें एक सॉर्ट ऑफ स्टोरीज़ कह लें, कि क्या होगा कि जब आप उन स्टोरीज़ को याद कर लोगे ना, अगर वो स्टोरीज़ आपको याद हो जाएंगी, जो कि हमें इजीली स्टोरीज़ याद हो जाती हैं। जब मूवीज़ जाते हैं, एक बार हम कोई मूवी देखते हैं और हमें उसकी स्टोरी बिल्कुल बाय हार्ट याद हो जाती है। तो वही इसका एक, एक हम लोगों ने प्रयास किया है आप लोगों के लिए बनाकर कि एक स्टो-, स्टोरी फॉर्म में आपको दिया जाएगा एक एक्ट, और आपको वो स्टोरी अगर आपने वो याद कर ली तो आपको लाइन वाइज उस, सेक्शंस आपको याद हो जाएंगे। तो वो जो ट्रिक है वो हम सबसे एंड में देंगे, जो भी थर्ड या फोर्थ जो भी वीडियो होगा। तो I hope आपको आ, समझ में भी आएंगी चीज़ें। तो हम स्टार्ट करते हैं DOWRY PROHIBITION ACT. तो मेरी आपसे एक दरख्वास्त है कि आप लोग जो वीडियोस हैं पूरे देखें। जिन लोगों ने DOWRY PROHIBITION ACT पढ़ भी लिया है वो भी एक बार गो थ्रू कर लें तो उनका रिवीजन हो जाएगा। जो नए लोग हैं उनके लिए तो देखना बहुत ही ज़रूरी है। तो ओके, लेट्स स्टार्ट करते हैं DOWRY PROHIBITION ACT 1961। तो सबसे पहले हमें एक्ट नंबर भी याद करना है एडीपीओ के, उससे ये इंपॉर्टेंट है। एक्ट नंबर 28 है 1961 का। ओके, इनैक्ट कब हुआ एक्ट? तो 20 मई 1961 को इस एक्ट को इनैक्ट किया गया। और ये फोर्स में कब आया? 1 जुलाई 1961 में ये फोर्स में आया। तो दोनों ही डेट इंपॉर्टेंट है, पर ज़्यादातर हमको ध्यान रखना है कि फोर्स में कब आया, बट इनैक्टमेंट भी इंपॉर्टेंट है। ओके, अब जैसे कि आपको मालूम है कोई भी एक्ट पढ़ने से पहले हमें उसका पर्पस जान लेना चाहिए या फिर क्यों उस एक्ट को बनाया गया। तो जैसे कि हमें मालूम है कि सामने प्रियम्बल दिया हुआ है, an act to prohibit the giving और टेकिंग ऑफ DOWRY. तो दहेज का लेन देन जो होता है उसको इनको प्रतिषेध करना था, उसके लिए इस एक्ट को बनाया गया है। तो मेन पर्पस क्या है? प्रोहिबिट द गिविंग और टेकिंग ऑफ DOWRY. ये भी एक क्वेश्चन है MPADPO का, इस तरीके भी क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। ओके, देन स्टार्ट करते हैं, सेक्शन 1 से स्टार्ट करते हैं। आप सभी को मालूम है शॉर्ट टाइटल एक्सटेंडमेंट रहता है सेक्शन 1, जिसको यहाँ पर बताया गया है कि इस एक्ट को कहा जाएगा DOWRY PROHIBITION ACT 1961। ये एक्ट एक्सटेंड कहाँ होता है? तो ये एक्ट एक्सटेंड होता है होल ऑफ इंडिया पर। जो यहाँ पर except state of Jammu Kashmir हुआ है वो आप उसको कैंसिल कर दें, हटा दें, क्योंकि आपको जैसे मालूम होगा जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के चलते ये चीज़ें, ये जो है जम्मू एंड कश्मीर को जो एक्सेप्शन था वो हट चुका है, ठीक है। तो अब ये है होल ऑफ इंडिया पर अप्लाई होता है, तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है। देन थर्ड में तो बताया फोर्स में कब है, तो हमने ऑलरेडी बात कर ली है, 1 जुलाई 1961 को ये फोर्स में आया है। ओके, स्टार्ट करते हैं। सेकंड है इसका डेफिनेशन क्लॉज। अब डेफिनेशन क्लॉज में सिर्फ एक ही डेफिनेशन बताई गई है जो कि इंपॉर्टेंट है, जिसकी जो कि बताया गया है कि DOWRY को इन्होंने बताया, यहाँ पर उन्होंने एक्सप्लेन करने की यहाँ पर इन्होंने कोशिश की है। तो DOWRY मीन्स एनी प्रॉपर्टी और वैल्यूएबल सिक्योरिटी गिवन और agreed to be given either directly और इनडायरेक्टली। अब यहाँ पर जो वैल्यूएबल, यहाँ पर क्या बोला गया है, प्रॉपर्टी। DOWRY मतलब ऐसी प्रॉपर्टी या वैल्यूएबल सिक्योरिटी, ठीक है। वैल्यूएबल सिक्योरिटी को यहाँ पर उन्होंने सेक्शन 30 जो है आईपीसी का उसका रेफरेंस दिया है कि जो सेक्शन 30 में लिखा हुआ है कि जो डॉक्यूमेंट वगैरह हैं जिनसे लीगल राइट वगैरह क्रिएट होता है या फिर एक्सटेंड होता है, ट्रांसफ़र, रिस्ट्रिक्ट, एक्सटेंड वगैरह वगैरह, तो वहाँ से इसका मतलब उठाया गया है। तो इन्होंने बोला कि DOWRY मतलब ऐसी प्रॉपर्टी या वैल्यूएबल सिक्योरिटी जिसका लेन देन हो रहा हो, गिवन टू बी एग्रीड, ठीक है, या तो गिवन या फिर एग्रीड टू बी गिवन। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, या तो दे रहे हैं या फिर देने के लिए एग्री कर गए हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। अब डायरेक्टली इनडायरेक्टली कैसे, तो by one party to a marriage. अब मैरिज में दो पार्टी होती है, या तो ये कोई पार्टी दे रही होगी या दूसरी कोई पार्टी दे रही होगी, तो by one party to a marriage और other party to the marriage. Then second हम क्लॉज बी की बात करते हैं तो बोला है by the parents of either party to a marriage और by any other person to either party to the marriage. तो या तो दोनों पार्टियों में से किसी के पेरेंट्स एक दूसरे को दे रहे हैं या फिर उनके रिलेटिव्स वगैरह में से कहीं कोई दे रहे हैं, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली का मतलब यहाँ पर ये है, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ और समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये सिर्फ ब्राइड के ऊपर वो नहीं होता है कि सिर्फ ब्राइड वगैरह जो है वो नहीं देंगे, ब्राइड ब्राइड ग्रूम दोनों की बात करता है, दोनों में से ही कोई नहीं देगा ना कोई लेगा, ठीक है, दोनों के ही ऊपर, मतलब कुल मिलाकर इन्होंने दहेज को इन्होंने यहाँ पर प्रोहिबिट करने के लिए एक्ट को बनाया है। अब यहाँ पर बात आती है समय की। ये DOWRY जो है लेना देना जो बात कर रहे हैं by one party to the other, या फिर हम बात कर रहे हैं कि जो पेरेंट्स हैं एक पार्टी के दूसरी पार्टी को नहीं देंगे तो कब नहीं देंगे, तो इन्होंने तीनों टाइम पीरियड को बैन किया हुआ है कि या तो एट जिस समय शादी हो रही है या फिर बिफोर दी मैरिज, जब मैरिज होने वाली है उसके कुछ समय पहले भी नहीं दे सकते हो, उस समय भी नहीं दे सकते हो, और any time after the marriage, marriage के बाद भी कभी भी आप DOWRY वगैरह अलाउड नहीं है, ये इलीगल है। In connection with the marriage होनी चाहिए of the said parties. But इसमें एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि जो यहाँ से MCQ बनता है, 101% MCQ बनता है कि but does not include, include क्या नहीं करता है, जो सेक्शन 2 डेफिनेशन क्लॉज है DOWRY के बारे में उसमें इंक्लूड क्या नहीं करता है, तो इंक्लूड नहीं करता है डावर और मेहर। अभी दोनों चीज़ें इंक्लूड नहीं करती हैं। अब इनका मतलब क्या है, पहले तो हम समझते हैं क्या लिखा हुआ है। डावर और मेहर in case of persons to whom, जिन पर मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत अप्लाई होगा उन पर डावर और मेहर जो है यहाँ पर एक्सक्लूड रहेगा। तो अब जो एक्सक्लूड रहेगा तो डावर का मतलब क्या होता है, डावर एक कुछ नहीं कॉमन लॉ है जो एक एंटाइटल करता है, जो विडो है, जो विधवा है, अगर उसका पति सपोज करें कि अगर वाइफ और हस्बैंड में से हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो वाइफ विडो कहलाएगी। तो जो जो हस्बैंड की जो प्रॉपर्टी है उसका स्टेट जो है In the absence of will वो जाएगा उसकी वाइफ को। तो ये डावर है। और अगर मेहर की बात करें तो मेहर is a sort of dowry, dowry ही है मेहर, बट वो अगर हम बात करें मुस्लिम एक्ट के तहत तो यहाँ पर बताया गया है कि जो पर्पस जो है मेहर का वो क्या होता है, वो होता है कि वाइफ को प्रोवाइड करना एक इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल सिक्योरिटी, जहाँ पर वो जो अमाउंट है उसका एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टी बन जाता है, जो भी उसको दिया जाता है, ये तो शादी के पहले या शादी के वक्त ही डिसाइड किया जाता है। तो इन्होंने बोला यहाँ पर कि DOWRY में ये जो है डावर और मेहर को इंक्लूड नहीं किया गया है, ये एक्सक्लूड किया गया है उन व्यक्तियों के लिए जिन पर मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत अप्लाई होगा। तो I hope बात छोटी सी थी बट क्लियर होगी, ये क्लियर होना बहुत ही ज़रूरी है, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। Okay, let's move on to the next section जो कि बात करता है section three, penalty for giving और टेकिंग DOWRY. अब देखिए मैं इस एक्ट में आपको ये तो बताऊंगा ही कैसे याद करना है, वो हम ट्रिक देंगे वो भी है, बट जो पेनल्टीज़ हैं उसको भी याद करने की मैं आपको ट्रिक देने वाला हूँ। बहुत ही नॉर्मल ट्रिक है, कोई ऐसी वो नहीं है कि जिससे आपको, बट थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाओगे तो आप चीज़ों को बेहतर समझ सकते हो। और आपका जो पेपर है वो MCQ बेस्ड है, आपका पेपर जो है वो MCQ बेस्ड है, तो थोड़ा सा अगर आपने दिमाग लगा के चीज़ों को कुछ बिठा लिया आपने तो आप उनको बेहतर सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है पेनल्टी फॉर गिविंग और टेकिंग DOWRY. तो अब यहाँ पर पेनल्टी लगा रहे हैं किस चीज़ पर, लेन देन पर, या तो आप दे रहे हो या तो आप ले रहे हो, ठीक है, तो उस चीज़ पर पेनल्टी यहाँ पर लगाई जा रही है। आइए इसको रीड करते हैं। तो if any person after the commencement of this act gives और टेक्स और अबेट, अबेटमेंट की भी बात की जा रही है अगर कोई व्यक्ति अबेट करता है तो, ठीक है, abate the giving or taking of dowry, he shall be punishable with imprisonment for a term which shall not be less than 5 years. Minimum punishment कितनी है यहाँ पर, 5 साल है। And with fine which shall not be less than 15,000 rupees or the amount of value of such dowry whichever is more. अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट समझिएगा। तो मिनिमम तो पनिशमेंट इन्होंने 5 साल की बोली। अब फाइन की बात करें तो इन्होंने बोला है not less than 15,000 rupees, मतलब मिनिमम जो फाइन है 15,000 तो लगेगा ही, या फिर जितना अमाउंट आपने DOWRY या जितना दहेज आपने दिया है, जो भी 15,000 या दहेज का अमाउंट जो भी ज़्यादा होगा उतना लगेगा। अब सपोज करो आपने दहेज 50,000 रुपये दिया हुआ है और यहाँ पर 15,000 और दहेज का अमाउंट कितना है 50,000, तो क्या होगा, विच एवर इज मोर, कौन सा मोर है यहाँ पर, तो 50,000 वाला ज़्यादा है। तो यहाँ पर 5 साल तक की सज़ा जो है मिनिमम वो दी दी जाएगी और 50,000 रुपये तक का जुर्माना आप पे लगा दिया जाएगा। अगर कम आता है अमाउंट, मान के चलो 7,000 दहेज दिया और 15,000, तो कौन सा ज़्यादा है, 15,000 ज़्यादा है, तो 15,000 मिनिमम अमाउंट है जो कि यहाँ पर लगाया जाएगा फाइन के उसमें, ठीक है। पहली चीज़ तो ये हो गई। हम अब इसको कैसे समझेंगे, हम कैसे याद रखेंगे, आगे भी हम इतनी सारी पेनल्टीज़ हैं इस एक्ट के अंदर, तो हम इसको कैसे याद रखें, तो हम इसको ऐसे याद रख सकते हैं। इसमें क्या बोला है, which shall not be less than 5 years, मतलब मिनिमम पेनल्टी 5 साल है। 5 साल पेनल्टी किस चीज़ की है, जब आप ले रहे दे रहे हो, मतलब ऑलरेडी एग्जीक्यूट कर रहे हो आप, या तो ले रहे हो दहेज या फिर दे रहे हो दहेज, तो पेनल्टी जो है 5 साल। अभी हम आगे देखेंगे और दूसरे एक्ट में जहां पर अभी लेना देना नहीं हुआ है तो वहां पर जो है कम है कि not less than, मतलब मिनिमम जो पेनल्टी है वो कम है। तो इस तरीके से हम जो है इन पेनल्टीज को याद करने की कोशिश करेंगे कि क्योंकि वहां पर ले दे रहे हैं सेक्शन 3 के अंदर ऑलरेडी आप ले दे रहे हो, तो यहाँ पर जो पेनल्टी है थोड़ा सा अपराध गंभीर है और इसको जो है पनिशमेंट जो है 5 साल बताई गई है मिनिमम।
अब साथ ही इसमें एक प्रोविजो है जो कि बात करता है कि जो कोर्ट जो है वो एडिक्वेट या स्पेशल रीजन के चलते अगर उसको लगता है तो वो रिकॉर्ड कर लेगा और जो पेनल्टी है इम्पोज कर सकता है sentence of imprisonment less than 5 years, 5 साल से कम की सज़ा भी दे सकता है अगर उसको लगता है, अगर उसके पास कोई एडिक्वेट या स्पेशल रीजंस हैं तो वो जजमेंट में मेंशन करेगा और सज़ा जो है 5 साल से कम की दे सकता है सेक्शन 3 के अंदर। ओके, देन सबसेक्शन 2 की ओर चलते हैं। सॉरी, सबसेक्शन 2 बात करता है nothing in subsection 1 shall apply to और इन रिलेशन टू। अब ये एक्ट के कुछ एक्सेप्शन है जो इस पर सेक्शन जो हमने पढ़ा अभी ये लागू नहीं होगा सेक्शन 3। तो किन चीज़ों पर लागू नहीं होगा देख लेते हैं एक बार। Presents which are given at the time of marriage to the bride without any demand have been made in that behalf. मतलब आपने देखा होगा शादी में क्या होता है, गिफ्ट्स लाए जाते हैं, दिए जाते हैं एक दूसरे के द्वारा, तो वो क्या तो एक जेस्चर ऑफ लव है कि आप दे रहे हो, खुश होकर दे रहे हो आप, कोई डिमांड नहीं की गई है, मांगा नहीं गया है कि भैया हमको फॉर्च्यूनर चाहिए, हमको 1 एकड़ 2 एकड़ ज़मीन चाहिए, एक फ्लैट चाहिए, कुछ मांगा नहीं गया है आपसे, आप खुश होकर देना चाह रहे हो। अगर कुछ भी इस तरीके से अपनी, अम, अकॉर्डिंग टू जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसके अकॉर्डिंग अगर आप देना चाह रहे हो खुश होकर, तो उस चीज़ पर ये अप्लाई नहीं होगा। इसमें ये नहीं माना जाएगा कि आप दहेज लेन देन कर रहे हो। तो यहाँ पर बोला गया है presents which are given at the time of marriage, marriage के समय पर जो भी गिफ्ट्स वगैरह प्रेजेंट्स वगैरह दिए गए हैं, ब्राइड को दिए गए हों या ब्राइड ग्रूम को दिए गए हों, क्लॉज बी में ब्राइड ग्रूम के बारे में बताया है। अब ब्राइड मतलब क्या, ब्राइड ग्रूम मतलब क्या, तो ब्राइड मतलब दुल्हन और ब्राइड ग्रूम मतलब दूल्हा, ठीक है। तो अगर इनको दिए गए हों या लिए गए हों और बिगर कोई डिमांड के हैं तो उसको नहीं करेंगे। बट इसमें उन्होंने बोला कि जो प्रेजेंट्स हैं उनको आप एक लिस्ट वगैरह मेंटेन कर लो कि किसने कौन सा गिफ्ट दिया है, वो सब आप मेंटेन करके रख लो, ठीक है। तो ये ए और यही बी बात करता है। देन बी के अंदर एक प्रोविजो है कि provided further that where such presents are made by और on behalf of the bride और any person related to the bride, such persons, uh, such presents are of a customary nature. तो उन्होंने बोला कि जो प्रेजेंट्स हैं वो कस्टमरी नेचर के होने चाहिए और जो वैल्यू है वो एक्सेसिव में नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जो फाइनेंशियल स्टेटस है, अगर फाइनेंशियल स्टेटस आपका है कि आपकी 3 लाख की सैलरी है सपोज करें, ठीक है, और आप दे रहे हो 12-15 लाख की गाड़ी, तो जम नहीं रहा ना कहीं से भी फाइनेंशियल स्टेटस। तो उन्होंने बोला अकॉर्डिंग टू फाइनेंशियल स्टेटस आपका गिफ्ट होना चाहिए, एक्सेसिव में नहीं होना चाहिए, तो उसको हम यहाँ पर, अ, एग्जेम्प्ट कर देंगे या फिर यहाँ पर ये जो है इसमें सेक्शन 3 में इंक्लूड नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर बात करता है इसका क्लॉज बी। ये था हमारा सेक्शन 3। ओके, देन हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सेक्शन 4 की ओर। सेक्शन 4 बात करता है पेनल्टी फॉर डिमांडिंग DOWRY. अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर पेनल्टी लगाई जा रही है, डिमांड कर रहे हो। और थर्ड में क्या था, थर्ड में हमने देखा था कि वहाँ पर ऑलरेडी लेना देना हो रहा था, यहाँ पर डिमांड हो रहा है, तो हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा अपराध गंभीर कम है अकॉर्डिंग टू सेक्शन 3, है ना। अब तो सेक्शन 3 में क्या पनिशमेंट थी, मिनिमम 5 साल की बात करता था, तो हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि सेक्शन 4 में पेनल्टी थोड़ी सी कम होनी चाहिए, ठीक है। ये एक तरीका है याद करने का, ठीक है, ये जस्ट एक, एक ये एक जरिया है कि आप याद कर सकते हो। तो इसको रीड करते हैं।
If any person demands directly or indirectly from the parents or other relative or guardian of a bride or bridegroom, ठीक है, ब्राइड या ब्राइड ग्रूम के कोई रिलेटिव हैं, गार्जियन है, पेरेंट्स है, किसी से भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली अगर कोई व्यक्ति डिमांड करता है एज द केस में भी एनी DOWRY, तो ठीक है, दहेज वगैरह की यहाँ पर बात की जा रही है, तो पनिशेबल है। तो कितना अपराध है यहाँ पर, तो उन्होंने बोला not less than six month की इंप्रिजनमेंट दी जा सकती है। अब देखो आप समझ में आएगा आपको कितनी है मिनिमम पनिशमेंट, कितनी है, छः साल, छः महीने, और वहाँ पर कितनी थी मिनिमम पाँच साल। क्यों, वहाँ पर लेना देना हो रहा था, यहाँ पर आप सिर्फ डिमांड कर रहे हो। तो ये एक तरीका है, हम याद कर सकते हैं इस तरीके से। जब कभी एग्जाम अब मैं अगर कोई क्वेश्चन आता है, कोई MCQ आता है इस तरीके का कि पेनल्टी क्या है डिमांडिंग DOWRY की, अब हमें मालूम है कि हमने पाँच साल भी पढ़ा है एक जगह मिनिमम, एक जगह मिनिमम छः महीने भी पढ़ा है, एक जगह मिनिमम हमने एक साल भी पढ़ा हुआ है। कैसे याद आएगा? याद ऐसे आएगा कि यहाँ पर डिमांड की जा रही है, तो मतलब थोड़ा सा अपराध गंभीर कम है, तो हम यहाँ पर जो है शायद यहाँ पर पाँच साल तो नहीं हो सकता। तो क्या होगा, आप उसको एक्सक्लूड कर लोगे आंसर्स को, तो आप नेगेटिव अप्रोच से जाके भी आप अपने आंसर तक पहुँच सकते हो। तो एक तरीका है, अगर आपको पसंद आए, अगर इससे आपके आंसर्स में हेल्प मिले सॉल्व करने में, तो आप इसको आ, कर सकते हैं आप इसको। ओके, तो यहाँ पर मिनिमम पनिशमेंट जो है छः महीने है, जो कि एक्सटेंड कर सकती है दो साल तक के लिए, ठीक है, मतलब छः और दो महीने के बीच में कहीं भी पनिशमेंट भी दे सकते हैं, मिनिमम छः भी दे सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, फाइन कितना है, तो फाइन यहाँ पर जो है एक्सटेंड कर सकता है, दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है अगर आप पेनल्टी, अगर डिमांड वगैरह करते हो आप DOWRY की तो। अब इसमें एक और प्रोविज़ो, और ये प्रोविज़ो हम हर जगह देखने वाले हैं कि अगर कोर्ट को लगता है कोई स्पेशल रीज़न तो वो रिकॉर्ड करेगी अपने उसमें, और वो छः महीने से कम की भी सज़ा दे सकती है। तो ये था हमारा आज का जो DOWRY PROHIBITION का एक्ट है, पहला वीडियो जो है ये हम सेक्शन फोर तक इसको यहाँ तक रखते हैं। आई होप आपको थोड़ा सा बेहतर इसकी अंडरस्टैंडिंग हुई होगी, जिन्होंने ऑलरेडी पढ़ा हुआ होगा उनको थोड़ा सा और बेहतर समझ में आया, उनका रिवीजन हो गया होगा, जो नए होंगे आई होप उनको समझ में आया होगा। और अगर आपको समझ में आया है तो प्लीज़ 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 आप comment बॉक्स में बताएं हमें कि हाँ हमें समझ में आया है, और हम वेट कर रहे हैं नेक्स्ट वीडियो का। मैं आपके लिए जल्दी जल्दी वीडियोस बनाते जाऊँगा और डालते जाऊँगा। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आप हमारा जो TELEGRAM चैनल है वहाँ पर जुड़ सकते हैं, वहाँ पर आप हमसे बात कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। अगर कुछ भी क्वेरी है आपको किसी भी रिलेटेड से, अगर आपको MPADPO के बैच में अगर ज्वाइन करना है तो वो भी आप कर सकते हैं, हमारे ऑलरेडी चल रहे हैं। तो thank you so much everyone. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, comment करें। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।